नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर किताबी सफ़र में। और आज हम चल रहे हैं एक नए सफ़र की ओर। आज हम जो किताब पढ़ने वाले हैं उसका नाम है the book of Mirdad. ये मिखाइल नईमी द्वारा लिखी गई अंग्रेजी किताब है और इसमें बताया गया है कि किसी समय नौका के नाम से पुकारे जाने वाले मठ की अद्भुत कथाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। Science of the soul research centre ये है कि Kitab-e-mirdad उस रूप में जिसमें उसके साथियों में से सबसे छोटे और विनम्र नरौंदा ने लेखनीबद्ध किया, जिसमें आत्मविजय के लिए तड़प है, उनके लिए यह मात्र आलोक स्तंभ और आश्चर्य है। बाकी सब बुद्धिजन तार्किक इससे सावधान रहें। किताब को पढ़ने से पहले हम थोड़ा किताब के बारे में जान लेते हैं। ये किताब जो है मिखाइल नईम द्वारा रचित है और ये अध्यात्म का सर्वोत्कृष्ट बीसवीं सदी की भाषा में लिखा गया ग्रंथ है। OSHO ने एक बार कहा था कि यदि किसी कारणवश सारे ग्रंथ नष्ट हो जाएं एवं यदि यह कृति शेष रहे तो सभ्यता फिर भी विकसित हो सकती है, क्योंकि इस ग्रंथ में सभी सत्यों का सार एवं जीवन का सार है। इसमें संस्कृति का उद्धार करने वाली कला एवं आत्मज्ञान को प्राप्त करने की क्षमता है। ये एक ग्रंथ नहीं बल्कि प्रकाश स्तंभ है। ये ग्रंथ geeta, bible एवं quran के समक्ष रखने योग्य है। इसमें आत्मिक उन्नति की विधि एक मठ की कथा के माध्यम से रखी हुई है। उक्त कृति में पहाड़ पर स्थापित पुराने मठ से जुड़ी कहानी है। प्रतीकात्मक भाषा में गूढ़ बातें इस किताब में लिखी हुई हैं। साधक की दृष्टि को मजबूत कर उसकी राह में कांटे हटाती है। नकारात्मकता का सामना करने की समग्र विधि इसमें है। ये व्यवहारिक पुस्तक नहीं है। संसार में रस जिनको आता हो उनके लिए यह नहीं है। जो संसार से थक गए हैं उनके लिए ज्योति प्रदायक है। जो नहीं कहा जा सकता उसे कहने में ये सक्षम है। परम सत्य को लेखक को कथा के रूप में बुनने में महारत प्राप्त है। यह हमारे उपनिषदों की तरह है। लेखक लिखता है कि हम जीने के लिए मर रहे हैं, जबकि लेखक मरने के लिए जी रहा है। विचारणीय ये है कि जीने के लिए मरे या मरने के लिए जिए। साथ ही इसमें लिखा है, प्रेम ही प्रभु का विधान है। तुम जीते हो ताकि तुम प्रेम करना सीख लो। तुम प्रेम करते हो ताकि तुम जीना सीख लो। मनुष्य को और सीखने की आवश्यकता नहीं। और प्रेम करना क्या है सिवाय इसके कि प्रेमी प्रियतम को सदा के लिए अपने अंदर लीन कर ले ताकि दोनों एक हो जाएं।
मिखाइल नईमी लेबनान के ईसाई परिवार में पैदा हुए। रूस में शिक्षा ग्रहण की एवं आगे की शिक्षा अमेरिका में की। वहीं पर वे khalil gibran से जुड़े एवं मातृभाषा अरबी की संस्कृति एवं साहित्य को नवजीवन प्रदान करने के लिए उन्नीस सौ सैंतालीस में the book of Mirdad लिखी। आइए शुरू करते हैं अध्याय नंबर एक से। अध्याय एक का शीर्षक है मिर्दाद अपना पर्दा हटाता है और पर्दों और मोहरों के विषय में बात करता है। उस शाम आठों साथी खाने की मेज के चारों ओर जमा थे और मिर्दाद एक ओर खड़ा चुपचाप उनके आदेशों की प्रतीक्षा कर रहा था। साथियों पर लागू पुरातन नियमों में से यह था कि जहां तक संभव हो वार्तालाप में मैं शब्द का प्रयोग ना किया जाए। साथी शमदाम मुखिया के रूप में अर्जित अपनी उपलब्धियों के बारे में डींगे मार रहा था और यह दिखाते हुए उसने नौका की संपत्ति और प्रतिष्ठा में कितनी वृद्धि की है। उसने बहुत से आंकड़े प्रस्तुत किए। ऐसा करते हुए उसने वर्जित शब्द का बहुत अधिक प्रयोग किया। साथ ही मिकेन ने इसके लिए उसे एक हल्की सी झिड़की दी। इस पर एक उत्तेजनापूर्ण विवाद छिड़ गया कि इस नियम का क्या उद्देश्य था और इसे बनाया था पिता हजरत नूह ने या साथी अर्थात सैम ने। उत्तेजना से एक दूसरे पर दोष लगाने की नौबत आ गई और इसके फलस्वरूप बात इतनी बढ़ गई कि कहा तो बहुत कुछ पर समझ में किसी को कुछ नहीं आया। विवाद को हंसी के वातावरण में बदलने की इच्छा से शमदाम मिर्दाद की ओर मुड़ा और स्पष्ट उपहास के स्वर में बोला, इधर देखो, कुलपति से भी बड़ी हस्ती यहाँ मौजूद है। मिर्दाद शब्दों की इस भूल भुलैया से निकलने में हमें राह बता। सबकी दृष्टि मुड़कर मिर्दाद पर टिक गई और हमें आश्चर्य तथा प्रसन्नता हुई जब सात वर्ष की लंबी अवधि में पहली बार मिर्दाद ने अपना मुंह खोला। नौका में मेरे साथी शमदाम की इच्छा चाहे उपहास में प्रकट की गई है, किंतु अनजाने में ही मिर्दाद के गंभीर निर्णय की पूर्व सूचना देती है, क्योंकि जिस दिन मिर्दाद ने इस नौका में प्रवेश किया था उसी दिन उसने अपनी मोहरें तोड़ने, अपने पर्दे हटाने और तुम्हारे तथा संसार के सम्मुख अपने वास्तविक रूप में प्रकट होने के लिए इसी समय को, स्थान को, इसी परिस्थितियों को चुना था। सात मोहरों से मिर्दाद ने अपना मुंह बंद किया हुआ था। सात पर्दों से उसने अपना चेहरा ढक रखा था, ताकि तुम जब शिक्षा ग्रहण करने योग्य हो जाओ तो वह तुम्हें और संसार को सिखा दे कि कैसे अपने होठों पे लगी मोहरें तोड़ी जाएं, कैसे आंखों पे पड़े पर्दे हटाए जाएं और इस तरह अपने आप को अपने सामने अपने संपूर्ण तेज में प्रकट किया जाए। तुम्हारी आंखें बहुत से पर्दों से ढकी हुई हैं। हर वस्तु जिस पर तुम दृष्टि डालते हो मात्र एक पर्दा है।
तुम्हारे होठों पे बहुत सी मोहरें लगी हुई हैं। हर शब्द जिसका तुम उच्चारण करते हो मात्र एक मोहर है, क्योंकि पदार्थ चाहे उसका कोई रूप या प्रकार क्यों ना हो, केवल पर्दे और पोतड़े हैं जिनसे जीवन ढका और लिप्त हुआ है। तुम्हारी आंख जो स्वयं एक पर्दा और पोतड़ा है, पर्दे और पोतड़ों के सिवा तुम्हें कहीं और कैसे ले जा सकती है? और शब्द, वे क्या अक्षरों और मात्राओं में बंद किए हुए पदार्थ नहीं हैं? तुम्हारा होठ जो स्वयं एक मोहर है, मोहरों के सिवाय और क्या बोल सकता है? आंखें पर्दा डाल सकती हैं, पर्दे को भेद नहीं सकती। होठ मोहर लगा सकते हैं, मोहरों को तोड़ नहीं सकते। इससे अधिक इनसे कुछ न मांगो। शरीर के कार्यों में से इनके हिस्से का कार्य इतना ही है और इसे ये भलीभांति निभा रहे हैं। पर्दे डालकर और मोहरें लगाकर ये तुमसे पुकार पुकार कर रहे हैं कि आओ और उसकी खोज करो जो पर्दों के पीछे छिपा है, और उसका भेद प्राप्त करो जो मोहरों के नीचे दबा है। अगर तुम अन्य वस्तुओं को सही रूप से देखना चाहते हो तो पहले स्वयं आंख को ठीक से देखो। तुम्हें आंख के द्वारा नहीं, आंख में से देखना होगा, ताकि इससे परे कि सब वस्तुओं को तुम देख सको। यदि तुम दूसरे शब्द ठीक से बोलना चाहते हो तो पहले होठ और जबान ठीक से बोलो। तुम्हें होठ और जबान के द्वारा नहीं, बल्कि होठ और जबान में से बोलना होगा, ताकि उनसे परे के सारे शब्द तुम बोल सको। यदि तुम केवल ठीक से देखोगे और बोलोगे तो तुम्हें अपने सिवाय और कुछ नजर नहीं आएगा, और ना तुम अपने सिवाय और कुछ बोलोगे, क्योंकि प्रत्येक वस्तु के अंदर और प्रत्येक वस्तु से परे, सब शब्दों में और सब शब्दों से परे केवल तुम ही हो। यदि फिर तुम्हारा संसार एक चकरा देने वाली पहेली है तो वह इसलिए कि तुम स्वयं ही वह चकरा देने वाली पहेली हो। और यदि तुम्हारी वाणी एक विकट भूल भुलैया है तो वह इसलिए कि तुम स्वयं ही विकट भूल भुलैया हो। <laughs> जब तुम उन्हें दृष्टि वाणी प्रदान नहीं करते, वे ना देख सकती हैं ना बोल सकती हैं। यदि उनकी वाणी कर्कश है तो अपनी ही जिह्वा की ओर देखो। यदि वह कुरूप दिखाई देती है तो शुरू में भी और आखिर में भी अपनी ही आंख को परखो। पदार्थों से उनके कपड़े उतार फेंकने को मत कहो, अपने पर्दे उतार फेंको। पदार्थों के पर्दे स्वयं उतर जाएंगे। ना ही पदार्थों से उनकी मोहरें तोड़ने को कहो, अपनी मोहरें तोड़ दो, अन्य सब की मोहरें स्वयं टूट जाएंगी। अपने पर्दे उतारने और अपनी मोहरें तोड़ने की कुंजी एक शब्द है जिसे तुम सदैव अपने होठों पे पकड़े रहते हो।
वह शब्द है मैं। ये सबसे तुच्छ और सबसे महान है। मिर्दाद ने इसे सृजनहार शब्द कहा है। और यहाँ हमारा अध्याय एक समाप्त हो गया। अगले अध्याय में हम ये देखेंगे कि सृजनहार शब्द मैं का क्या अर्थ है, मिर्दाद आखिर कौन है और वह किस तरह से हमें divya gyan देना चाहते हैं। ये सब जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले अध्याय में। और अगले अध्याय का नोटिफिकेशन टाइम पे पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक तो बनता है। चलिए तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए। नमस्कार एंड गुड बाय।